तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज हम चलाने वाले हैं ट्रैक्टर और ट्रैक्टर की मदद से हम करेंगे माइनक्राफ्ट में खेती। तो यार बहुत ही शानदार एपिसोड होने वाला है, तो चलिए फटाफट से एपिसोड शुरू करते हैं। तो फटाफट से प्ले करते हैं हमारा Farmcraft एपिसोड। हमारा वर्ड जनरेट होना शुरू हो चुका है और आप देख सकते हैं हम स्पॉन हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत जगह हम स्पॉन हुए हैं, बहुत बड़ी बिल्डिंग यहाँ पे बनी हुई है और सामने है हमारा वाटर पूल और यहाँ पे एक झरना है। बहुत ही अच्छी जगह है, देख सकते हैं आप, बहुत ही शानदार जगह बनी हुई है यार, बहुत बड़ी। और ये सामने हमारा एक चेस्ट रखा हुआ है। तो फटाफट से प्ले करते हैं हमारा जो ट्रैक्टर है। तो यहाँ पे हमें मिलती है बहुत सारी वीट और एक मिलती है बुक। तो चलो देखते हैं हमारी इस किताब में क्या है। तो किताब को फटाफट से देखते हैं, ओपन करते हैं और किताब के अंदर पढ़ते हैं क्या लिखा है। तो यहाँ पे देखिए हमारा welcome किया जा रहा है Farmcraft के अंदर और world will take you through the process of farming. तो यहाँ पे हमें खेती बाड़ी करना सिखाया जाएगा ट्रैक्टर की मदद से और जो आधुनिक मशीन है उनकी मदद से। तो आज हम माइनक्राफ्ट के अंदर खेती करने वाले हैं, क्योंकि वैसे तो हमने कभी खेती की नहीं है, बट माइनक्राफ्ट हमें खेती करना सिखाएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं जर्नी में आगे और देखते हैं आगे हमारे साथ क्या क्या होता है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है press the button to start the game. तो फटाफट से इस बटन को यहाँ से चालू करके हम गेम स्टार्ट कर सकते हैं। पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। तो यार फटाफट से हमने गेम चालू कर दिया और ये हमारा जो गेम है वो स्टार्ट हो चुका है। और हम फटाफट से यहाँ पे वापस टेलीपोर्ट हो चुके हैं, जहाँ पर खड़े हैं मैकेनिक भाई। और मैकेनिक भाई हमें देने वाले हैं इस ट्रैक्टर की चाबी, और चाबी हमें दे चुके हैं। और तो थोड़ा सा इनसे बतिया लेते हैं और ये अंग्रेजी में बहुत सारी अंग्रेजी झाड़ के ये यहाँ पे लिख रहे हैं कि भाई यहाँ पे हमारा स्वागत कर रहे हैं फैक्ट्री के अंदर। और इन्होंने लिखा है यहाँ पे कि यहाँ पे ये हमें बहुत सारे फार्म के जो इक्विपमेंट हैं उनको मेंटेन करते हैं, उनको चलाना सिखाएंगे और बहुत सारी चीज़ें हमारे साथ ये करने वाले हैं। और इन्होंने जो चाबी दी है उसकी मदद से जो ये ट्रैक्टर है वो चलेगा। तो शॉर्ट में ये सारी चीज़ें मैं आपको समझा चुका हूँ। तो फटाफट से जो हमारा ट्रैक्टर है उसको स्टार्ट करते हैं। तो चाबी को लगाते हैं ट्रैक्टर में और देखिए ड्राइव का ऑप्शन आ चुका है। तो ये मैं लेके निकल चुका हूँ अपना ट्रैक्टर और बहुत ही खतरनाक दिख रहा है। तो यार जंप के बटन से ये उतर जाता है और ये फटाफट अपना जो ट्रैक्टर है वो स्टार्ट हो गया। तो मैं इसे एक बार बाहर ले जाता हूँ, बाहर चलाएंगे हम ट्रैक्टर।
तो ये देखिए सीढ़ियाँ भी आसानी से उतर जाता है ट्रैक्टर, और लेफ़्ट राइट करने में भी बड़ा मज़ा आ रहा है। तो यार बहुत ही इजी है ट्रैक्टर चलाना। अगर आप ट्रैक्टर चलाना चाहते हैं 18 से कम साल की उम्र में तो माइनक्राफ्ट के अंदर आप चला सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है ट्रैक्टर चलाने की। तो यार माइनक्राफ्ट बहुत सारी चीज़ें करवा देता है छोटी उम्र में भी, तो यार ये बहुत ही अच्छी बात है। तो ट्रैक्टर से हम करने वाले हैं आज इस फील्ड में खेती, देखते हैं ट्रैक्टर खेती कैसे करेगा। तो बहुत मज़ा आने वाला है। और ये ट्रैक्टर फाइनली हम फील्ड में लेकर आ चुके हैं। तो यार देख सकते हैं दोस्तों, बाहर से भी मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूँ कैसा दिख रहा है हमारा ट्रैक्टर। और ये हमारा यार बिना किसी टाइम गवाए हुए फटाफट से ट्रैक्टर का काम हम स्टार्ट कर देते हैं। तो सामने हमें जो मशीनरी दिख रही है उससे हमें ट्रैक्टर को कनेक्ट करना है और हमारी जो फार्मिंग का काम है वो शुरू करना है। तो यार थोड़ा सा लेफ़्ट राइट करने में दिक्कत हो रही है, एडजस्ट करने में दिक्कत हो रही है, इसलिए मैंने थोड़ा कैमरा एंगल जो है उसका चेंज कर दिया है। तो यार उससे क्या है कि मुझे ट्रैक्टर बिल्कुल सही से दिखेगा और जो पीछे की मशीनरी है उसको मैं अच्छे से कनेक्ट कर पाऊँगा। तो आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने ट्रैक्टर को बिल्कुल फ्रंट में लगा दिया है इस हुक के, और जैसे ही मैं पीछे की तरफ जाऊँगा तो कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है। और जैसे ही मैंने कनेक्ट के ऑप्शन पर प्रेस किया तो ये ऑटोमेटिकली अपना ड्राइवर के साथ सॉरी ट्रैक्टर के साथ कनेक्ट हो चुका है। और हमारा देखो जैसे ही हम आगे बढ़ रहे हैं आप देख सकते हैं पीछे की तरफ से खेतीबाड़ी का काम शुरू हो गया। तो यार बहुत ही कूल है, अच्छा लग रहा है यार। तो इस तरह से इसको वापस एक बार सीधा कर देते हैं और जो सीधे तरीके से खेती आज हम करने वाले हैं। तो यार ये देखिए ज़मीन हमने खोद दी है हमारे प्लांटेशन के लिए, और ये स्टेप बाय स्टेप थोड़ा सा रह गया तो इसे भी हम एक बार में क्लियर कर लेंगे। तो पहले हमें खोदनी है ज़मीन, क्योंकि यार जब हम ज़मीन खोदेंगे तभी उसके अंदर हम पौधे लगा पाएंगे, इतना तो सबको ही जानता है यार। तो फटाफट से इस ट्रैक्टर की मदद से सारी की सारी ज़मीन हम खोद डालेंगे। तो देखते हैं कितना मज़ा आने वाला है आज। और ये देखो 3 लेयर हम यहाँ पे खोद चुके हैं और साथ में दोनों लेयर खोदेंगे। तो यार हमें यहाँ पे सारी ज़मीन खोद देनी है, कोई सा भी मतलब ब्लॉक यहाँ पे खाली नहीं छोड़ना है। तो यार दोस्तों खेती में जो ट्रैक्टर्स हम चला रहे हैं वो बहुत ही मज़ेदार है, आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं। जॉन डेयरी ये जो Farmcraft मैप है वो बिल्कुल फ्री है, माइनक्राफ्ट के अंदर आप इसे खेल सकते हैं। तो ये बहुत ही अमेजिंग एपिसोड है, ये कोई ऐप से डाउनलोड नहीं किया गया है, ये इनबिल्ट आता है माइनक्राफ्ट के अंदर, इसे आप भी खेल सकते हैं। तो ये फ्री है। तो फटाफट से जो हमारा खोदा खोदी का काम था वो हो चुका है। तो फटाफट से जो अपनी मशीनरी है उसे यहाँ पे वापस रख देते हैं। तो फटाफट से ड्राइंग पूरी लोकेशन जो है उसे उतारेंगे और यहाँ पे डिस्कनेक्ट इसको कर देंगे। तो ये हमारा डिस्कनेक्ट हो चुका है। और यहाँ पर हमारे जो फार्मर देवी खड़े हुए हैं इनसे बात करेंगे और ये कह रहे हैं कि हमें अब आगे करना है सीड्स लगाने का काम। तो फटाफट से शुरू करते हैं हम आगे का काम, जिससे हमें मदद मिलेगी।
तो आप देख सकते हैं सामने एक चेस्ट पड़ी हुई है, यहाँ पे देखते हैं क्या है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी सीड्स की भरमार थी, तो इसमें से कुछ सीड्स मैंने पहले ही ले ली थी, तो बची कुछ सीड्स थोड़ी बहुत यहाँ पे हाथ में ले लेते हैं, जिसे हम करेंगे प्लांट। और प्लांट करने के लिए ये वाली जो मशीनरी है वो यूज़ में आने वाली है। तो फटाफट से ट्रैक्टर में बैठते हैं और चलते हैं हमारी दूसरी मशीन की तरफ। तो इस मशीन को भी पहले वाले प्रोसेस के तरह ही हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो पहले ट्रैक्टर को मशीन के आगे खड़ा कर देना है और जंप के बटन से ये उतर जाता है, तो ये भूलना नहीं है। और फटाफट से पीछे की तरफ हमें ट्रैक्टर सीधा ले जाना है और ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेफ़्ट राइट करते ही आपका ट्रैक्टर एडजस्ट हो जाता है। Then आपको पीछे जाना है मशीन के और आप देख सकते हैं कनेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे ही आप कनेक्ट पर प्रेस करेंगे ऑटोमेटिकली ट्रैक्टर के साथ जुड़ जाएगा, जैसे मैग्नेट उसको खींच रहा हो। तो आप देख सकते हैं हमारा जो ट्रैक्टर है वो काम करना शुरू कर देगा और जैसे ही हम आगे की तरफ बढ़ेंगे ये अपने आप सीड्स लगाना शुरू कर देगा। तो आप देख सकते हैं लाइव डेमो मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। अगर आप सीड्स लगाना चाहते हैं माइनक्राफ्ट में तो आप ट्रैक्टर की मदद से बहुत सारे सीड्स एक साथ लगा सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से खेती मतलब रियल में भी होती है, तो ये एक मतलब नमूना है, इस तरह से खेती होती है। और ये हमारी मशीन सब जगह घूम गई है, ये देख सकते हैं। तो यार ये एक रियल में तो नहीं होती है, रियल में अगर इस तरह से मशीन घूमने लग गई तो आप ट्रैक्टर पे से नीचे गिर जाएंगे। तो हम फटाफट से सीरियसली तरीके से प्लांटेशन का जो काम है वो कर देते हैं एक बार। और ये करने में मुझे बड़ा ही मज़ा आ रहा है यार, ट्रैक्टर चलाना है कोई मामूली बात तो है नहीं। तो ये एक अलग ही फील है जब आप माइनक्राफ्ट में ट्रैक्टर चलाते हैं, तो ये एक अलग फील है जिसे आप लेना चाहते हैं तो बिल्कुल फ्री है। ये John Deere ट्रैक्टर, पता नहीं ऐसा ही कुछ नाम है इसका, मैंने ध्यान से पढ़ा नहीं है, तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप चाहते हैं खेलना तो खेल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं प्लांटेशन का काम जो है वो हमारा कंप्लीट होने आ गया है। तो फटाफट से ये जो ट्रैक्टर है इसको इस लोकेशन में वापस डाल देते हैं जहाँ से हमने इसको लिया था। तो यार ये इसको हम कहीं से भी कैसे भी घुसेड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बैरिकेड्स इनको नहीं रोक सकते हैं, न ट्रैक्टर को, न इसकी ट्रॉली को, न ही इस मशीनरी को। तो ये एक अच्छी बात है, कहीं पे भी आप इसे खड़ा कर दो, कहीं से भी कूदा दो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो ये देखिए ये अपना जो ट्रैक्टर का काम है वो फिनिश हो चुका है। तो चलो बढ़ते हैं अब आगे। तो ये देखिए अब यहाँ पे जितनी भी ये सीड्स फैली हुई हैं उसे एक बार मैं कलेक्ट कर लेता हूँ ताकि यार कोई दिक्कत नहीं हो, क्योंकि अभी तक हमें कोई आगे का जो नोटिफिकेशन है वो नहीं मिला है। तो फटाफट से सीड्स हमें कहीं ना कहीं रह गई होंगी लगानी, तो उसे एक बार हमें चेक करना पड़ेगा और देखते हैं कहाँ पे सीड्स नहीं लगी हैं। तो जहाँ जहाँ नहीं लगी हैं वहाँ हमें हाथ से ही लगानी पड़ेंगी। अब बार बार ट्रैक्टर तो लाने से रहे, वरना डीजल का खर्चा बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो फटाफट से घूम के मैं देख रहा हूँ कहाँ कहाँ सीड्स नहीं लगी है, वहाँ वहाँ मैं जा कर के सीड्स लगा रहा हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं थोड़ा कैमरा एंगल मुझे चेंज करना पड़ा क्योंकि यार ऊपर से मज़ा नहीं आ रहा था, बराबर से दिख नहीं रहा था मुझे। थोड़ी आंखें कमज़ोर हो चुकी हैं गेम खेल खेल के, तो बहुत ज़्यादा गेम खेलना भी अच्छी बात नहीं है, तो उसका भी थोड़ा ध्यान रखें आप, ब्रेक लेते रहें और जो टाइम पीरियड है उसके हिसाब से काम करें। और आप देख सकते हैं इन फार्मर अली के पास में आए तो ये हमें अब कुछ कह रहा है कि जो हमारा काम है वो लगभग हो गया है, गुड जॉब। और फार्मिंग के लिए जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो है प्लांटेशन। तो यार ये अब जो ड्रोन दिख रहा है इसे एक बार हमें उड़ाना पड़ेगा, ये वाला बटन प्रेस करके। ये ऐसा कुछ बोल रहा था, तो फटाफट से ये हमने जैसे ही ड्रोन उड़ाया, ये ड्रोन अपनी जो फसल अपने लगाई है उसके ऊपर घूमने लग गया। तो पता नहीं ये क्या देखना चाह रहा है ड्रोन, और कुछ शायद फसल के अंदर ये चेक करेगा कि हमारी फसल कैसी लगी है, सही लगी है नहीं लगी है, कुछ ऐसा ही होगा मेरे ख्याल से। और ये पूरा घूम घाम के देख रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये पता नहीं कुछ अलग ही है, इसके अलग ही अपने नशे हैं। <laughs> तो ये अपना काम करके आ चुका है, आप देख सकते हैं। और ये वापस अपनी जगह पे लैंड कर चुका है। तो यहाँ पे हमें कुछ कह रहे हैं, इसमें लिखा हुआ आया है कि कुछ हमारी जो फसल है वो मर चुकी है, मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पे बची हुई है जगह। तो ये जो जगह है हमारी वहाँ पे हमने जैसे ही लगा दी हमारी जो सीड्स हैं, then वापस और चेक करते हैं कि यहाँ पे भी बची है, तो इसे भी एक बार लगा देते हैं। और कहीं बची हुई होगी एक और जगह, जहाँ पे एक दो जगह और बाकी होंगी, तो वो भी चेक कर लेते हैं। जैसे ही हमारा जो ये सीड्स का काम लगाने का कंप्लीट हो जाएगा, ये देखिए यहाँ पे एक रह गया है, तो यहाँ पे भी हमें एक सीड्स लगा देनी है। Then एक बार और चेक करते हैं आगे की तरफ, तो और कहीं पे रहा है या नहीं रहा है। तो ये कि यहाँ पे भी हमें दिख रहा है। तो ये हमारा जैसे ही सीड्स लगता है इसके बाद आगे और जाते हैं और कहीं पे दिख रहा है क्या, और कहीं पे कहीं पे कहीं पे कहीं पे कहीं पे कहीं पे ये यहाँ पे दिख रहा है। तो ये हमारी सीट्स जैसे ही हमने लगाई, यहाँ पे आ गया लिखा हुआ कि हमें जाना है टेस्ट लैब में। तो आगे बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं कंपास के थ्रू जाते हैं आगे। और इस चेस्ट में क्या है, चेस्ट खाली है। तो कंपास हमें डायरेक्शन दिखाएगा टेस्ट लैब में जाने के लिए, तो रास्ता हमें थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। चलो चलते हैं, बढ़ते हैं आगे, हमें ढूंढनी है हमारी टेस्ट लैब।
तो कूद काद के हम जा रहे हैं फटाफट से आगे की तरफ, और आगे की तरफ हमें कंपास दिखा रहा है कि हमको सीधे के सीधे जाना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे इन लोगों ने मतलब क्या ही बना के रखा हुआ है यार, ये क्या बना रखा है इन लोगों ने। ये ग्रीन हाउस जैसा मुझे दिख रहा है, वाइट वाइट, मतलब इसी तरीके से इन्होंने बनाने की कोशिश करी और ऑसम, मतलब क्या बिल्डिंग बनाई है यार इन लोगों ने, कितनी मेहनत की होगी यार। तो यार आप देख सकते हैं, मुझे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है ग्रीन हाउस डिज़ाइन। अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा देना, और इसी चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह के वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। और हम टेस्ट लैब के अंदर घुस चुके हैं। यहाँ पे हमें मिलना है याना से, और याना खड़ी है, यारा सॉरी याना यारा यारा, तो यारा यहाँ पे सामने खड़ी है और क्या कहना चाह रही है। तो यार ये कुछ कहना चाह रही है, तो इसका जो कहना है वो हम एक बार पढ़ लेते हैं। तो ये क्या कहना चाह रही है, try to produce a fuel crops on the both field, adjusting the climate control, you see the next to me. तो यार ये हमें कुछ कह रही है कि आपको क्लाइमेट है उसको कंट्रोल करना पड़ेगा। आप ये किताब पढ़िए, इससे आपको कुछ ज्ञान मिलेगा। तो किताब को ओपन करते हैं, लिखा क्या है, wheat is widely adapted crop and is able to grow in a very climates that thrives the cool environments with optimal temperature between 12। तो टेम्परेचर जो है वो बिटवीन 12 डिग्री सेल्सियस एंड 25 डिग्री। तो यार ये टेम्परेचर को कंट्रोल करके जो ये हमने प्लांटेशन का काम किया है उसको एडजस्ट करने के लिए बोल रही हैं। तो पता नहीं ये सारे इंक्रीज टेम्परेचर का बटन यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है, तो इसे प्रेस करते हैं तो ये जो अपना वीट का जो टेम्परेचर है वो अप डाउन हो रहा है। तो यहाँ पे आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए इतना बड़ा यहाँ पे काम इन लोगों ने यहाँ पे करके रखा हुआ है। तो यार बहुत ही अच्छे बना रखा है। और यहाँ पर जो भी है वो हमारी एक शुगर केन वाली दादी खड़ी हुई है, इसके भी टेम्परेचर को अप डाउन कर सकते हैं यहाँ से और माइनस भी कर सकते हैं। तो यार बहुत ही ज़्यादा बड़े लेवल पे यहाँ पे काम होता है, बहुत बड़ी टेस्ट लैब इन लोगों ने बना रखी है। तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पे जो है हमारे सीड्स ग्रो हो रहे हैं और उधर है शुगर केन। तो पता नहीं ये हमें यहाँ पे सिखाना चाह रहे हैं कि सीड्स और शुगर केन कैसे ग्रो करते हैं, किस टेम्परेचर में ग्रो करते हैं। तो यार ये खेतीबाड़ी का जो काम है वो आप देख ही सकते हैं कितनी माथा पच्ची वाला काम है। ट्रैक्टर तक तो मुझे बड़ा मज़ा आ रहा था, पर यहाँ पे अब मैं क्या करूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये पता नहीं क्या क्या कुछ कहे जा रहे हैं और टेम्परेचर के साथ में हमें कुछ काम करना है, तो यार कुछ समझ में आ नहीं रहा है। तो फिलहाल के लिए मुझे ऐसा लगता है कि जो अपनी सीड्स है उसको ग्रो होने में टाइम लगेगा। तो यार ये वाला जो एपिसोड है वो बड़ा हो जाएगा, तो इस एपिसोड को यहीं पे हम एंड करते हैं। तो यार चलिए, अगर आपको ट्रैक्टर चलाने में मज़ा आया हो, देखने में मज़ा आया हो, तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा देना। इसी तरह के वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं इसी के नेक्स्ट एपिसोड में थोड़े टाइम बाद। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।